अजमेर में बड़ा रेल हादसा, एक ही ट्रैक पर आई दो ट्रेनें, चार डिब्बे पटरी से उतरे, मची चीख पुकार। जय हिंद, मैं नाजिश फराज, आप देख रहे हैं द Local Journalist. फिर से एक ट्रेन हादसा जिसने फिर से देश को कुछ मिनटों के लिए दहशत में डाल दिया था, लेकिन गनीमत रही कि इस हादसे में किसी की जानी नुकसान की खबर नहीं है। अब तक की मिली जानकारी के अनुसार हादसा बीते रात एक बजे घटी है। बताया जा रहा है हादसे के शिकार हुई ट्रेन नंबर एक दो पाँच चार आठ साबरमती आगरा सुपरफास्ट एक्सप्रेस शाम के तय समय पर निकली थी, जो अजमेर के मदार रेलवे स्टेशन के पास रविवार देर रात दो ट्रेनें एक ट्रैक पर आ गईं, जिससे इंजन समेत पैसेंजर ट्रेन की चार जनरल डिब्बे पटरी से उतर गईं और पटरियों को उखाड़ते हुए बेपटरी हो गई। हादसे के बाद पैसेंजर ट्रेन के जनरल कोच में बैठे यात्रियों की चीख पुकार मच गई और ट्रेन से उतरकर पैसेंजर्स इधर-उधर भागने लगे। हालाँकि हादसे में अभी किसी तरह की जान माल की खतरे की खबर नहीं है। हादसे की सूचना पर रेलवे अधिकारी मौके पर पहुँच गए। पटरी से उतरे हुए कोच और इंजन को पटरी पर लाने के रेस्क्यू को शुरू कर दिया गया है। हादसे की सूचना के बाद एडीआरएम सहित आरपीएफ, जीआरपी पुलिस मौके पर पहुँची और राहत कार्य शुरू किया है। Additional divisional railway manager Baldev Ram ने बताया कि हादसे के शिकार हुई अजमेर आगरा साबरमती पैसेंजर ट्रेन कल शाम करीब पाँच बजे तय समय पर निकली थी। उन्होंने बताया कि ट्रेन की संचालन बिल्कुल सही चल रहा था, लेकिन देर रात एक बजे मदार रेलवे स्टेशन पहुँचने से पहले कुछ दूरी पर दूसरी ट्रेन से ट्रैक चेंज करने के दौरान पैसेंजर ट्रेन साइड से टकरा गई। हालाँकि अभी तक हादसे के दूसरे तकनीकी कारणों का पता नहीं चल सका है। बताया जा रहा है कि हादसे की वजह से पटरियां अपनी जगह से उखड़ गई हैं। एडीआरएम बलदेव का कहना है कि अभी हादसे को लेकर कुछ कहना मुश्किल है, यहाँ ये जांच का विषय है, जांच पूरी होने तक कुछ बता पाना मुश्किल होगा। हादसे में कोई जान हानि नहीं हुई है। हादसे की सूचना के बाद सभी रेलवे अधिकारी कर्मचारी को मौके पर बुलाया गया और राहत कार्य शुरू कर दिया गया है। ट्रेन के कोच को हटाने के रेस्क्यू को शुरू कर दिया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक रेलवे अधिकारी ने अजमेर के जवाहरलाल नेहरू अस्पताल में अपने स्टाफ भेजे हैं ताकि हादसे में कोई घायल हुआ हो तो उसका इलाज किया जा सके। वहीं रेलवे के अधिकारियों ने अजमेर रेलवे स्टेशन और मदार के मदार के रेलवे स्टेशन पर जनरल कोच के यात्रियों के लिए खाने पीने और चिकित्सा व्यवस्था उपलब्ध करा रखी है और रूट सामान्य होने के बाद सभी यात्रियों को उनके स्थान पर भेज दिया जाएगा। एडीआरएम का कहना है कि मौके पर ट्रेन हादसे के चलते पटरियाँ ज़मीन से उखड़कर अलग-अलग जगह बिखर गई हैं और इंजन और कोच को चक्के ज़मीन में धंस गए हैं। उन्होंने कहा कि ऐसे में हादसा किन कारणों से हुआ है ये कहना जल्दबाजी होगी। हालांकि मौके पर दुर्घटनाग्रस्त ट्रेन के कोच और इंजन को हटाने का कार्य किया जा रहा है से और इस कार्य में करीब आठ से दस घंटे लग जाएंगे या उससे ज़्यादा भी लग सकते हैं, जिसके कारण छः ट्रेनों को रद्द किया गया है और कुछ ट्रेनों के रूट को डाइवर्ट कर दिया गया है। साबरमती-आगरा सुपरफास्ट एक्सप्रेस ट्रेन हादसे के बाद रेल प्रशासन ने हेल्प डेस्क नंबर जारी किया है zero one four five two four two nine six four two, zero one four five two four two nine six four two ये नंबर जारी किया है। ट्रेन में सवारी कर रहे यात्री के रिश्तेदार की जानकारी लेने के लिए इस नंबर पर संपर्क किया जा सकता है। इस घटना ने पैसेंजर सेफ्टी पर सवाल खड़े कर दिए हैं। जिस तरह एक के बाद एक रेल दुर्घटनाएं हो रही हैं, लोगों के दिल में दहशत हो गया है। बता दूं कि बीते साल भी एक ऐसा हादसा हुआ था जिसने पूरे देश को सदमे में डाल दिया था, लेकिन इन दिनों रेल दुर्घटना के मामले कुछ ज़्यादा होने लगे हैं। ने पब्लिक सेफ्टी पे एक बड़ा सवाल खड़ा कर दिया है, जो कि एक चिंता का विषय है। बीते सत्तर सालों में इतने रेल दुर्घटना नहीं हुए जितने रेलवे के प्राइवेट होने के बाद से होने लगे हैं। जहां रेलवे द्वारा असफल एटीपी ऑटोमेटिक ट्रेन प्रोटेक्शन जिस पर खूब चर्चा किया गया था, वो भी काम नहीं कर रहा है। रेल मंत्री को इसके बारे में सोचना चाहिए। ऐसे कब तक लोगों की ज़िंदगियों को दांव पे लगाया जाता रहेगा। फिलहाल के लिए इतना ही। देश, दुनिया और राज्य की खबरों के लिए बने रहें हमारे साथ, देखते रहें the local journalist. धन्यवाद। मैं नाजिश फराज।